हेलो सुरेंट्स माइसर वितिंदर सुकला टुड़े वियर गूंग तुसाल दैक्वेशन साफ वर्क्षीट 9 आप यूनिट 7 बहुत आसानी से हम इसको सोल करने कोशिक करेंगे कभी कोई बच्चे इस तरह के को सब्सक्राइब करते हैं लेकिन मैं ऐसे तरीके से आपको रहते हैं तो क्या करेंगे 2.8 divided by divided by यहाँ पर क्या है बिल्कुल आपने सही सोचा है 0.7 देखिएगा डिनोमिनेटर को यह डिवाइजर को होल नंबर बनाने के लिए सबस्क्राइब लुज़agar visible you to do and continue की मुल्टिप्लाइ कर रहें मतलब है skill 10 अपयाइब रहें इसका मतलब आप किसी नंबर में किसी fraction में 10 tap 10 अप कर रहें मतलब आप एक तरह सी 1 कुरण कर रहें और किसी fraction में 1 का multiply करने से fraction के value change नहीं होती है तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा तो मैंने क्या किया है यह सब लिखने जोड़ नहीं है तो इसको solve करते हैं तो answer क्या हो जाएगा 28 upon 7 अब आप यहाँ पर अरफ में इसको solve कर ले 28 divided by 7 तो 7 फोर्जा 28 तो हमारा answer क्या आएगा 4 ठीक है आईए next question को करते हैं यहां पर लिख लेते हैं 3.6 upon 0.4 तो इसको इसके denominator को whole number बनाते हैं फिर 10 upon 10 का multiply करते हैं तो क्या हो जाएगा 36 upon 4 फिर से देखिएगा तो इसको divide करते हैं 36 को 4 से 4 9 जा 36 आप माइनस करते हैं यह simplest form is fraction को लिख लेते हैं तो answer आएगा 9 आईए question number next करते हैं 3.2 divided by 0.8 है तो देखिएगा 3.2 divided by 0.8 decimal के बाद one number है तो तो त्रेन पांट 10 का multiply कर देते हैं तो ऊपर 3.2 का multiply 10 से करेंगे तो यह बन जाएगा 32 0.8 का multiply 10 से करेंगे तो हो जाएगा 8 अब आप 32 को divide कर दें 8 से 8 फोर जा 32 और इस तरह से हमारा answer क्या हो जाएगा आपने बिल्कुल सही सोचा है 4 हो जाएगा आई देखते हैं next question 88.5 divided by 1.7 सो स्टूलेंट्स यहां पर इध्यान रखना है कि decimal को कितना डिजिट करना है वन डिजिट तो हम यहां पर वन डिजिट मतलब 10 से reply कर देते हैं तो answer हो जाएगा 85 अपान 17 और 85 को 17 से डिवाइट करते हैं 17 फाइब जा 85 हुआ करता है तो answer क्या हो रहा है 5 हो रहा है आई हो कि आपको समझ में आ रहा होगा question number next देख लेते हैं 0.75 divided by 0.15 देखे यहां पर थोड़ा अलग question है यहां पर denominator में two decimal number है तो two decimal number के लिए क्या करना पड़ेगा two zero या वाला number यूज़ करना पड़ेगा यह number हो जाएगा 75 अपान 15 और अब से रफ में 75 को 75 को 15 से डिवाइड करते हैं 15 फाइब जा होता है 75 टेवर आपको आनी चाहिए नहीं आती है तो multiply रफ में करके लिख लें तो आपका answer क्या आएगा five आएगा आई होप क्या को समझ में आ रहा होगा यह है ना आगे चलते है question number next यहाँ पर क्या है 1.25 और 2.5 है फिर देखिए वही कहानी है इसमें की 1.25 divided by 2.5 decimal के बाद 1 डिजिट है और उपर decimal के बाद 2 डिजिट है तो क्या करना चाहिए देखिएगा हम ऐसा करते हैं कि decimal के बाद हम ले लेते हैं 10 by 10 का multiply कर देते हैं हमें denominator को whole number बनाना है तो क्या कर करेंगे धान से देखिएगा 12.5 अपान क्या करेंगे 25 अब आपको याद है हम लोग इसकी पिछले वाजी टॉप टॉपिक में किया था 12.5 को 25 से डिवाइड करते हैं 25 वंजे 25 whole number पार्ट तो छोटा है इससे 0 टाइम हो जाएगा और यहां हो जाएगा 0 12-0 is equal to क्या हो साइए डेसिमल को उपर ले जाएंगे अब आप यहां पर अगला नंबर ले सकते हैं तो आप 25 टेवल कितनी बार पढ़ें 25 वाजा तो आपने साही सोचा है 25 फाइब जा 125 तो हमारा आंसर यहां पर क्या हो जाएगा आपने साही सोचा है दा आंसर 0.5 यह आपका आंसर है आ 0.6 or divided by 1.4 है इसमें हम 10 by 10 का multiply कर देते हैं क्यों ऐसा कर रहे हैं because क्या हो जाएगा आपने बिल्कुर सही सोचा है कि यहां पर डेसिमल के बाद वन डिजिट है तो इसका multiply करते हैं क्या हो जाएगा 56 अपान 14 अब यार 56 सुद भी डिवाइद बाई 14 14 ने टेवल पढ़ें 14 14 20 20 14 340 14 42 14 424 56 14 4जा होता है 56 0 तो टेबल हमको अच्छे से आनी चाहिए 14 4 जा 56 हो गया आगी होप क्या आपको समझ में आ गया होगा आगे चलते हैं को शन की तरफ अच्छा सारे काल्कुलिशन आप एक बार अपने से भी करके देखेंगे 1.2 है जहां से देखिएगा यहां पर डेसिमल के बाद वन डेजिट है तो 1.44 और 1.2 दोनों में 10 अपां 10 का मुल्ट इप्लाई कर देते हैं तो यह क्या हो जाएगा 14.4 अपां 12 denominator को आपको बनाना है whole number 14.4 divided by 12 है तो देखिये का क्या करना है 12 वंजा हो जाएगा 12 whole number part को पहें divide कर लेते हैं तो 4-2 is equal to 2 decimal के बाद के नंबर को लेने के लिए हमें decimal को उपर ले आना पड़ेगा और आप 4 को ले सकते हैं 12 तूजा क्या हो जाएगा 24 तो हमारा answer क्या होगा 1.2 चलिए आई देखते हैं next question 0.993 divided by 0.331 बड़ा ही आसान question है अब बिल्कुल गवरा है नहीं बड़े बड़े नंबर को देखके हमें गवराना नहीं है इसको इंट का जबा पत्थर से देना है decimal के बाद 3 digit हैं मत्तब decimal पार्ट में 3 digit हैं तो यहां पर 3 digit वाला 0 लगाना चाहिए इसके लगाते हैं पीछे हो जाएगा आंसर क्या हो जाएगा 993 अपार 331 अब वैसे तो 331 का टेवल हम लोगों को नहीं आता है बहुत बड़ा नंबर है पर यह इसको कर सकते हैं यह त्री टाइम जाएगा त्री आपको लगे तो आप मुल्टिप्लाइग करके डिवाइट कर सकते हैं आगे चलते हैं 25.925 यह लास्ट कोस्टन है और 0.425 है आप देखें बहुत असानिस कैसे किया जाए इसको 25.925 डिवाइड भाई 0.425 डेसिमल के बाद 3 डिजिट है इसलिए मुझे 3 0 लगाने चाहिए और यहां लगने जगने में नीचे लिग देता हूं तो क्या हो जाएगा नंबर 25925 अपान 425 ऐसा हो जाएगा तो एक जी जहां से देखेगा कि इसका टेबल पढ़ने के लिए मैं ऐसा करता हूं कि इसको 25 से डिवाइड कर लेता हूं तो 25 से इसको मैं सॉट कर में क्या है दिवाइड करता हूँ तो क्या हो जाएगा 25 से डिवाइड करना इसको मैं डिवाइड कर लेता हूं थो क्या है wrinkles 25 1525 आर Judi 5 ऐख बिलकुल घ्रावरा नहीं कि काम करते हैं पूरे नंबर को 25 co डिवाइट कर लेते हैं पहले उपर और नीचे दोनों नंबर को तो 425 को 25 से मैं करता हूँ 25 वंजा 25 हो जाएगा टोर माइनस 5 इसकल टू 7 और 3 माइनस 2 इसकल टू 1 या 75 हो गया 25 टेवल कितनी बार पढ़ना है आपको बिल्कुल आपने सही सोचा है यहां पर मैं लिखता हूँ नीचे के आएगा 17 हो जाएगा और उपर भी डिवाइट करके मैं देख लेता हूँ तो क्या करना चाहिए बिल्कुल आपने सही सोचा है लास्ट में 25 है मतलब 25 से कट जाएगा यह तो क्या करना चाहिए 25 9 25 25 वंजा 25 0 पहली बार 9 नीचे आया डिवाइड नहीं हो रहा है तो 25 जुरंजा 0 यहां पर 9 आजाएगा अब अगली बार आप 2 को कैरी कर लें 25 3 जा क्या हो जाएगा 75 12-5 is equal to 7 8-7 is equal to 1 और एक नमबर को कॉपी कर लेते हैं जाएगा 25 जा घंजा हो जाएगा तो लिएवन या यह नमबर हो जाएगा मैं तो को इसको उपर कर देता हूं इस तरह से ओके ऑके क्या हैगा 175 जीरो तो यहां पर क्या अंसर आया 1037 यह नमबर थोड़ा सा बढ़ा हो गया इसको मिटा देता हूं आपने समझ लिया होगा अच्छा अब क्या करना है तो देखेगा यहां पर 17 आया था 17 से इसको डिवाइट कर लेते हैं तो यह बढ़ा आसान सा कोशन हो जाएगा 1037 डिवाइट बाई तो इसमें सारे कोशन्स में वीडियो को थोड़ा री कैट्चुलेट करिएगा फिर से पाउस करके बैक करके देखिएगा आपसे समझ में आ जाएगा ओकर चुनेंस मिलते हैं अगले क्लास में थैंक यू